भोपाल में साध्वी Pragya Singh Thakur और कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह के बीच धर्म युद्ध छिड़ गया है। साध्वी प्रज्ञा को उन्हीं की भाषा में जवाब देने के लिए दिग्विजय सिंह ने भी अब साधु संतों की सेना को उतार दिया है। इस पूरी कवायद के सूत्रधार कंप्यूटर बाबा हैं, जो करीब 600 साधु संतों के साथ दिग्विजय का साथ दे रहे हैं। भोपाल से BJP ने साध्वी Pragya Singh Thakur को 2019 के सियासी रण में उतारकर ऐसा हिंदू कार्ड खेला कि कांग्रेस मुश्किल में आ गई। बटला हाउस मामले पर बयानबाजी करने वाले कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह सोच में पड़ गए कि आखिर साध्वी की काट कैसे निकाली जाए। साध्वी की उपस्थिति से दिलचस्प हुए मुकाबले के बीच अब दिग्विजय सिंह ने साध्वी को टक्कर देने के लिए तंत्र मंत्र और साधु साधना का सहारा लेना शुरू कर दिया है और वो शक्ति के लिए भक्ति में लग गए हैं। उनकी इस लड़ाई में उन्हें साथ मिला है साधु संतों का। आज करीब 600 साधुओं ने दिग्विजय के लिए भोपाल में डेरा जमाया। कांग्रेस नेता की जीत के लिए किसी ने हठ योग किया तो कोई तप करता नजर आया है। साधुओं की टोली के साथ तो खुद दिग्विजय सिंह भी अपनी पत्नी के साथ धूनी रमाते दिखे। इस पूरी कवायद के सूत्रधार कंप्यूटर बाबा कहे जा रहे हैं, जिन्होंने साधु संतों की ब्रिगेड को दिग्विजय के समर्थन में उतार दिया। दिग्विजय सिंह के चुनाव प्रचार में जुटे कंप्यूटर बाबा उर्फ नामदेव त्यागी का कहना है कि कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री ही नर्मदा के असली भक्त हैं। दिग्विजय सिंह ने ही 3300 किलोमीटर की नर्मदा यात्रा का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि हम उनके साथ हैं जिन्होंने नर्मदा परिक्रमा की है, न कि उनके साथ जिन्होंने जेल यात्रा की है। दरअसल साध्वी प्रज्ञा मालेगांव मामले में आरोपी हैं। कई साल तक जेल में रहने के बाद वो जमानत पर बाहर हैं। ऐसे में दिग्विजय सिंह ने अब साधु संतों को ही हथियार बना लिया है, मगर इसका उन्हें कितना लाभ मिलता है ये देखना दिलचस्प होगा। DBLIVE की रिपोर्ट।